नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ में जनजाति कला एवं संस्कृति। इससे पहले हमने दो और वीडियो देखे थे, उसमें पहले वीडियो में हमने देखा था छत्तीसगढ़ के लोक पर्व, उसके बाद उसी में हम लोग एक कदम और आगे बढ़े थे। अगले में पढ़े थे हम क्या, छत्तीसगढ़ में कौन कौन से लोक नृत्य होते हैं, कौन से लोक गाथा होते हैं, कौन से लोक नाट्य होते हैं। उसके बाद देखे थे जनजाति नृत्य। ये सब चीज हम देख चुके हैं। अब जनजाति में थोड़ा और आगे चलते हैं कि छत्तीसगढ़ में जनजातियां कितनी हैं, हमारा कितना परसेंट है, हम भारत में कितने नंबर में आते हैं, हर एक चीज, छत्तीसगढ़ में जनजातियों का जो बाहुल्य है वो कहाँ कम है, कहाँ ज्यादा, हर एक प्रश्न के ऊपर एक विस्तृत परिचर्चा आज के इस वीडियो में होने वाला। तो बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज के इस वीडियो का। ठीक है जी, पहला पहला प्रश्न हमको लेना है। पहले प्रश्न में क्या बोल रहा है, भारतीय संविधान के अनुसूची की धारा 20 में इस राज्य के कितनी जनजातियां सूचीबद्ध है। ये बोल रहा है कि जो आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो आर्टिकल नंबर 20 है उसमें आपका क्या कि कितने जो आपके ट्राइबल हैं वो क्या है, लिस्टेड है, इसके बारे में बात कर रहा है। देखिए आपको ऑप्शन में दिया है कि आपके लिए 30, उसके बाद दिया 342, 42 और क्या लिखा है 161। तो आपके लिए सबसे पहले आंसर चल लेते हैं हम अपन कितना 42। हमारे यहाँ जितनी सूची है उसमें 42 प्रकार से क्या जनजातियों को सूचीबद्ध किया गया है। क्लियर जी, आपको याद रखना है option number A, B, C और डी, यहाँ से चार इंडिविजुअल आपको प्रश्न या फिर क्या बनते हैं, क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले बोल रहा है क्या 30, आपको याद रखना 30 दूनी कितना होता है आपके लिए 60, तो तीस दशमलव छह दो प्रतिशत है कहाँ, छत्तीसगढ़ में जनजातियों का, जनजातियों का प्रतिशत। तो आपको ये प्रश्न पूछता है और कब के ही अनुसार है ये, जनगणना 2011 के अनुसार। तो आपको जनगणना 2011 के अनुसार पूछे या आपको पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में जनजातियों का प्रतिशत बताइए, तो छत्तीसगढ़ में जनजातियों का प्रतिशत कितना है, तीस दशमलव छह दो। अब देखिए 2011 में आपके यहाँ छत्तीसगढ़ की जनसंख्या कितनी थी भाई, ये थी लगभग दो करोड़ पचपन लाख। अगर आप दो करोड़ पचपन लाख का तीस दशमलव छह दो प्रतिशत निकालोगे तो लगभग कितना आएगा आपके लिए, अठहत्तर लाख। तो ये जो अठहत्तर लाख यहाँ क्या था, छत्तीसगढ़ में जनजातियों की संख्या। अगर टोटल जनसंख्या हमारे पास कितना है, टोटल पॉपुलेशन दो करोड़ पचपन लाख, उसमें अठहत्तर लाख सेवेंटी एट लाख जो क्या है आपके पास छत्तीसगढ़ में जनजातियां। दूसरा लिखा है आपको थ्री फोर्टी टू।
अगर आपको ये पूछेगा भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में जनजातियों को सूचीबद्ध किया गया है, यहाँ पे जो अनुसूची लिखा है ना, अगर इसी के अंदर आर्टिकल आएगा तो संविधान के अनुच्छेद, यहाँ अनुसूची लिखा था भाई, ठीक है, अनुच्छेद 342 में छत्तीसगढ़ के या जनजातियों के बारे में आपको क्या मिलता है, उल्लेख मिलता है। आपको याद रखना है 42 छत्तीसगढ़ के अगर जनजातियां हैं तो टोटल छत्तीसगढ़ में 42 प्रकार की जनजातियों को सूचीबद्ध किया गया है। जैसे हम लोग होते हैं ना तेली, कुर्मी, केवट, राउत, ये क्या है, ऐसे प्रकार है ना, तो वैसे 42 प्रकार से छत्तीसगढ़ की जनजातियों को लिस्टेड किया गया है। देखते हैं 161, अगर हमारे पास 42 प्रकार के क्या है जी जनजातियां हैं, और उसी को क्या कर दो आप, उप विभाजन, विभाजन या इसी को बोल सकते हैं क्या, उपसमूह। अब ये उपसमूह या उप विभाजन क्या चीज होता है आप समझिए। जैसे मान लो ले लिए कुर्मी, कुर्मी क्या है, एक जाति है, उसी का उपजाति या उपसमूह आप देख लीजिए। जैसे इसी में होता है, आप एक कॉमन सुने होंगे वर्मा, इसी में आता है आपके लिए कश्यप, इसी में आता है हमारे माननीय बघेल जी, आप मुख्यमंत्री है ना, इसी में आता है आपके लिए मडरिया। ऐसे बहुत सारे वैरायटी होते हैं ना, उसी को बोला जाता है उपसमूह। तो आपको याद रखना उपसमूह या उप विभाजन 42 मुख्य रूप से हैं, इसके अंतर्गत ये 161 प्रकार के होते हैं। आपको प्रश्न ये चारों रूप में भी पूछता है, तो आपको प्रश्न देखना भी है और तैयार भी करना है। क्लियर भाई? आगे बढ़े क्या, आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 2 के लिए। अगला पूछ रहा है छत्तीसगढ़ के जनजाति बाहुल्य क्षेत्र में कौन सी अनुसूची लागू है। अब ये बोल रहा है अगर आप देखोगे संविधान पढ़ोगे तो संविधान में आपको अनुसूचियां मिलेगी, तो उन अनुसूचियों में अगर आप देखोगे तो छत्तीसगढ़ में जो जनजाति है वो कौन से अनुसूची के अंतर्गत आता है, इसकी बात हो रही है। भाई आपको बिना दिमाग लगाए आपको देखना है छत्तीसगढ़, आपको देखना है क्या छत्तीसगढ़। अगर आप छत्तीसगढ़ <coughs> देख रहे हो, सॉरी मेरा खांसी आ रहा है भाई, मैं पहले से बता दे रहा हूँ, बारिश चल रहा है आपके लिए भी और मेरे लिए भी, तो ऐसे मत समझना कि टीचर भगवान होता है उसको कुछ ही नहीं होगा, भाई हमको हम भी बीमार पड़ सकते हैं। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है क्या छत्तीसगढ़, ये आपके लिए कितना 5 अक्षर का है, आपको सीधा सीधा बिना दिमाग लगाए याद रखना है क्या पांचवी अनुसूची में, क्या पांचवी पास से तेज है, कौन बनेगा करोड़पति आप खेल सकते हैं। आपको याद रखना है क्या पांचवी अनुसूची छत्तीसगढ़ जो है, छत्तीसगढ़ की जो जनजातियां हैं आपके लिए पांचवी अनुसूची के अंतर्गत आता है संविधान में। क्लियर जी? अगला, अगला प्रश्न देखते हैं, यहां आपके लिए चर्चा का एक रहेगा, छत्तीसगढ़ के अनुसूचित जनजातियों की सूची निम्नलिखित में से सूचीबद्ध है। मतलब अगर ये क्या है, लिस्टेड है, तो किसमें लिस्टेड है, किसमें सूचीबद्ध है, उसकी बात कर रहा है। सबसे पहले बोल रहा है क्या भारत का संविधान, भारत के संविधान में तो है, लेकिन ये पूछ रहा है किसका, छत्तीसगढ़ का। ठीक है भाई, तो क्या बोल रहा है, मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000, यही एक अधिनियम है, यही आपके लिए क्या एक एक्ट है जिसके तहत क्या हुआ था, मध्य प्रदेश से अलग हुआ था भाई छत्तीसगढ़। मध्य प्रदेश से क्या हुआ, अलग हुआ, विभाजित हुआ। तो विभाजित नहीं बोलना चाहिए, इसको बोलना चाहिए क्या, पुनर्गठन। पुनर्गठन हुआ था क्या आपके लिए, तो ये जो पुनर्गठन हुआ था, मतलब आप मान के चलो ये अगर यहाँ 100 कमरा था, कहाँ पे आपके लिए, मध्य प्रदेश में, तो उसके 30 कमरा को अलग निकाल दिए। क्लियर जी। तो छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का तीस दशमलव चार सात प्रतिशत है कि नहीं है। तो आपको अगर पूछेगा कि मध्य प्रदेश के किस अधिनियम से छत्तीसगढ़ का निर्माण हुआ है, वो है मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000। इसी से भाई मध्य प्रदेश से क्या बना है आपके लिए, छत्तीसगढ़। तो जब मध्य प्रदेश की जितनी जनजातियां हैं वो पहले से क्या थी, सूचीबद्ध थी, और जब राज्य का निर्माण हुआ तो एज इट इज जो छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में, जो भौगोलिक क्षेत्र में जो जनजातियां निवास करती थी, उनके बारे में मध्य प्रदेश पुनर्गठन मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000 में क्या था, लिखा हुआ था, उसके उल्लेख है भाई। क्लियर। तो हमको याद रखना छत्तीसगढ़ की अनुसूचित जनजातियों की सूची मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000 में क्या है, वर्णित है। आपको एक प्रश्न का यही जवाब देना है, मैं आपसे उम्मीद करूंगा आपने मेरा पहला वीडियो देखा, आपके सबके प्यार के लिए, स्नेह के लिए और आप सबके सहयोग के लिए मैं आप सबको धन्यवाद देता हूं। पूरा कोको टीम आपको धन्यवाद देता है। क्लियर भाई। अब देखिए <clears throat> आपको एक प्रश्न पूछ रहा हूं, अगर आप देख रहे हैं तो मैं जरूर चाहूंगा कि अब आप कमेंट करें। आपको अगर मैं पूछूंगा कि मध्य प्रदेश के किस हिस्से से छत्तीसगढ़ विभाजित हुआ या पुनर्गठित हुआ है, आपको दिशा बताना है कि किस दिशा से। क्लियर जी, उत्तर दक्षिण पूरा पश्चिम। क्लियर। आगे बढ़े क्या, तो ये प्रश्न भी आपको क्लियर हो गया भाई। आगे चले क्या, इधर आपके लिए चर्चा करने योग्य रहेगा। आप देख रहे हैं यहां से आपको मैक्सिमम, अगर आप छत्तीसगढ़ पीएससी का अगर पेपर देखोगे, एकदम कोर्स सीजीपीएससी छोड़ दी, आप सिविल सर्विस का देखोगे, आपके लिए सॉरी आपका जो सिविल इंजीनियर लोग का पेपर होता है, स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस, ये सब पेपर में, या फिर आपका चिकित्सा विभाग का जिसको पीएससी लेता है, उसमें यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। क्या लिखा है, केंद्र सरकार के द्वारा घोषित विशेष पिछड़ी जनजाति नहीं है।
मतलब क्या होता है आपके लिए विशेष पिछड़ी कुछ जनजाति होती होगी, आपको वो चीज समझना कि ये विशेष पिछड़ी जनजाति होता क्या। विशेष पिछड़ी जनजाति, जैसे आपको मैं पूछूंगा कि आपके आधारभूत आवश्यकता क्या है, आधारभूत आवश्यकता में आप बोल दोगे सर रोटी, कपड़ा और मकान। क्या यहां तक चीजें लिमिटेड हो जाती, सीमित हो जाती है? अगर मैं रायपुर का हूं, रायपुर वाले जब अब <coughs> कोयला उत्खनन का बात हो रहा था, आपका जो परसा क्षेत्र है वहां पे जंगलों को काटने की बात कर रहे थे, हमारे दिमाग में एक चीज आता है, सर जंगल को नहीं काटना चाहिए, नहीं काटना चाहिए, ठीक, एसी बंद नहीं करना है किसी को, भैया ठीक है मैं उधर मत काटो बोल रहे हो चलेगा, लेकिन आप ये भी तो कर सकते हो कि घर में अगर एसी पंखा कहीं पे एक्स्ट्रा चल रहा है तो उसको बंद कर सके। एनर्जी आप जो एकदम सिटी में रहते हो ज्यादा खा जाते हो, तो जिधर एनर्जी चाहिए उधर एनर्जी बच नहीं पा रहा है, यही समस्या है ना। तो बात उसी की हो रही है कि विशेष पिछड़ी जनजाति क्या होती है, रोटी कपड़ा और मकान। तो क्या रोटी कपड़ा मकान से हो जाता है? आपको चाहिए बिजली, आपको चाहिए स्वास्थ्य, आपको चाहिए शुद्ध पेयजल। आज के टाइम में इंटरनेट कनेक्शन भी आपके लिए एकदम क्या हो गया, उपयोगी हो गया। तो ये सब चीजें भी है ना। तो आपके लिए याद रखना, विशेष पिछड़ी जनजातियां वो जनजाति है जिनके पास जो आधारभूत आवश्यकताएं हैं उनसे भी वो परिचित नहीं है या उसको भी पाने में अभी तक वो पूर्ण रूप से सक्षम नहीं हो, उनको बोला जाता है क्या, विशेष पिछड़ी जनजाति। तो जो विशेष पिछड़ी जनजाति होता है उसको केंद्र सरकार के द्वारा और राज्य सरकार के द्वारा घोषित किया जाता है। तो छत्तीसगढ़ में विशेष पिछड़ी जनजाति कुल मिला के कितने प्रकार का है जी, सात। और सात में भी देखोगे तो पांच प्रकार किसका है आपके लिए <clears throat> और दो प्रकार। तो जो ये पांच प्रकार है ये केंद्र सरकार के द्वारा घोषित है और दो प्रकार किसके, राज्य सरकार के द्वारा। ठीक है जी, अब देख लेते हैं, बाद में उसे डिस्कस करेंगे, पहले इधर पढ़ लेते हैं। जैसे आपके पास क्या होता है, एबीपी न्यूज होता है क्या, एक एबीपी न्यूज होता है, तो आपको एबीपी न्यूज याद रखना है। ए से याद रखना है अबूझमाड़िया, ठीक है जी। बी से याद रखना है आपको बैगा, पी से याद रखना है आपको पहाड़ी कोरवा, ठीक है जी। अब आपको याद रखना बी से और एक ठो ये जो बी है ये बी को और लिख दो, क्या आता है आपके लिए, बिरहोर, ठीक है जी। और एक बी इधर ले लो, ठीक है जी। तो आपको याद रखना है बैगा, आपको याद रखना है क्या, बिरहोर। एक राज्य सरकार के द्वारा, सॉरी हाँ, आपको याद रखना है क्या, भुंजिया, एक बी इधर याद रख लीजिए, तो एक बी, एक बी और एक बी, तो पहले ए लेना है, फिर बी लेना है, फिर बी लेना है, फिर बी लेना है। क्लियर जी? आपके पास हो गया क्या? पहाड़ी कोरवा। तो आपको केंद्र सरकार के द्वारा कितना याद रखना है? पांच। तो आपको मैं याद रखना है पांचवा कोमल सर, तो को से याद रखना आपके लिए क्या? कमार। तो केंद्र सरकार के द्वारा जो पांच विशेष पिछड़ी जनजाति है उसमें अबूझमाड़िया, बैगा, पहाड़ी कोरवा, कमार और बिरहोर। उसके बाद याद रखना भुंजिया। अब भुंजिया खाता कौन है भाई? जैसे आपको याद रखना है बीपी, इधर बीपी है तो इधर भी बीपी आएगा। आप कंसेप्ट बना बना के पढ़िए, आपको एक प्रश्न लगभग यहां से आते हैं, तो आपको याद रखना है बी से। तो भुंजिया कौन खाता है? नवरात्रि में जो आदमी क्या होता है, मेन पुजारी होता है, उसको क्या बोलते हैं भाई? पंडा। तो पंडा क्या खाता है? नॉनवेज तो खा नहीं सकता, तो वेजिटेरियन रहता है, शुद्ध शाकाहारी होता है, तो वो क्या होता है? भुंजिया खाता है ना। तो पंडो याद रखना है आपको, पंडो, पंडा से याद रखना है क्या? पंडो। तो आपको याद रखना भुंजिया और पंडो ये दोनों किसके द्वारा है आपके लिए? राज्य सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा याद रखना आपको अबूझमाड़िया, बैगा, पहाड़ी कोरवा, कमारा और बिरहोर। क्लियर जी? आपको याद रखना छत्तीसगढ़ में ये सात आपके लिए विशेष पिछड़ी जनजाति है। इसमें देख रहे हैं अब केंद्र सरकार बोला है, ठीक है, इसके द्वारा कितना होता है? <coughs> पांच प्रकार। पहले आपके लिए अबूझमाड़िया सही है, दूसरा बैगा सही है, पहाड़ी कोरवा, भुंजिया क्या है जी? राज्य सरकार के द्वारा है। तो इसमें पूछा है कौन नहीं है, तो आपके लिए आंसर क्या आएगा? डी आएगा। जो भुंजिया है वह विशेष पिछड़ी जनजाति नहीं है, किसके द्वारा घोषित? केंद्र सरकार के द्वारा। जब अपितु ये क्या है? राज्य सरकार के द्वारा घोषित है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? आप एक चीज को बार बार पढ़े और एक ही बार पढ़ने के बाद दोबारा नहीं पढ़ेंगे चलेगा, लेकिन पहली बार आपको पूरा टाइम देना पड़ेगा। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? अगला याद रखना है, वेरियर एल्विन किस रचना से संबंधित है? आप मतलब ये कोई ना कोई राइटर है, कोई ना कोई लेखक है, एक चर्चा कर लेते हैं किसके लिए वेरियर एल्विन। ये जो वेरियर एल्विन है ये है भाई एक समाजशास्त्री। समाजशास्त्री मतलब क्या होता है? समाज में जाते होंगे वो शास्त्र धर धर के पढ़ते होंगे, ऐसा बात नहीं है भाई। आराम से लोग जाएंगे, एक समाज का पूरा अवलोकन करते, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, इनको क्या पसंद है, अगर लड़की देखते हैं तो क्या, क्या देखने जाते हैं, इनका विवाह होता है तो कैसे होता है, डोकरी डोकरा में अगर झगड़ा होता है तो कैसे, हर एक चीज को अगर एक बुक में जाके लिखेंगे और पूरा एनालिसिस होता है, किसमें निषेधात्मक चीज क्या होता है, सकारात्मक क्या चीज होता है, नकारात्मक क्या चीज होता है, अगर इन सब को एक बुक के रूप में, मतलब आप उस बुक को पढ़ लोगे और जिस जनजाति के बारे में रहेगा, जिस जाति के बारे में रहेगा, अगर आपको पूरा ज्ञान हो जाएगा तब उसी क्या बोलेंगे हम लोग, समाज शास्त्री। ठीक है, तो वेरियर एल्विन आपके लिए क्या हुए, एक समाजशास्त्री है भाई, फेमस समाजशास्त्री, इसीलिए आपको मैं बता रहा हूँ, नहीं तो मैं नहीं बताता। आपको याद रखना the tribal economy, tribal economy, tribal मतलब क्या होता है जी, जनजाति। ठीक है, मैं आपको कंसेप्ट दे रहा हूं, आपको याद करना है, चारों चारों प्रश्न पूछा हुआ है इसलिए एक ऑप्शन में डाला हूं मैं, तो आपको याद रखना है जनजाति। आप जनजाति हैं तो वहां सांप एकदम नॉर्मल चीज है। अब सांप किसके पास रहता है, अभी आप एक दिन पहली कल नाग पंचमी मनाए हो, आप देखे होगे ना, तो नाग पंचमी मनाए हो तो नाग पंचमी में क्या रहता है आपके पास, किनका हो जी वो सवारी शंकर जी का, तो शंकर जी दया करेंगे तब तो, तो दया शंकर नाग, तो आपको याद रखना दया शंकर नाग है द ट्राइबल इकोनॉमी के लेखक। दूसरा बोल रहा है द मारिया गोंड ऑफ बस्तर, बोल रहा है द मारिया गोंड ऑफ बस्तर, ये किसकी किताब है करके, तो आपको याद रखना है भाई। देखो हम लोग गुड मॉर्निंग बोलते हैं क्या, तो आपको याद रखना है क्या, जॉर्ज गियर्सन, तो आपको याद रखना है क्या, जॉर्ज ग्रियर्सन, तो आपको याद रखना है भाई जॉर्ज ग्रियर्सन, तो आपको याद रखना गोंड से याद रख लेना जॉर्ज या गियर्सन, जैसे आपको क्या करते बने हो रिलेट करते बने। आपको याद रखना है द कमार, द कमार की बात कर रहा है भाई कमार, तो कोमल सर को याद रख लेना, कोमल और सर, ठीक है जी। तो आपको याद रखना है क्या, श्यामा चरण दुबे, तो आपको याद रखना है क्या, श्यामा चरण दुबे वो है क्या द कमार के राइटर। अब हम लोग चलते हैं किसके लिए, the Muria and their Ghotul, ये है भाई वेरियर एल्विन का, तो आपके लिए आंसर होगा क्या, the Muria and their Ghotul. इनके साथ इन्होंने लिखा है क्या, the Agaria, the Baiga, the Baiga, the Agaria, the Muria and their Ghotul, ये सब बुक के रचनाकार है, रचयिता है आपके लिए कौन, वेरियर एल्विन। वेरियर एल्विन एक कौन है, समाज शास्त्री। तो आपको चीजों को रिलेट कर करके, रिलेट कर करके पढ़ना है भाई, क्लियर। आगे चले क्या, अगला याद रखना, उरांव जनजाति का युवा गृह निम्न में से कौन सा है। यहां से आपको प्रश्न बनता है भाई, चारों का चारों प्रश्न पूछा गया प्रश्न। सबसे पहले बोल रहा है क्या वो घोटुल, तो आप थोड़े टाइम के लिए समझिए युवा गृह होता क्या है, युवा गृह क्या चीज होता है समझिए। <clears throat> जैसे हम लोग हमारे एरिया में अगर हम लोग क्या है मैदानी क्षेत्र के, जैसे आप रायपुर ले लो, दुर्ग ले लो, बिलासपुर ले लो, आप थोड़ा छोड़ दो सरगुजा को और आप छोड़ दो किसको, बस्तर। हमारे यहाँ क्या होता है, मिलन समारोह होता है। जैसे लड़की लड़के लोग का क्या होता है, शादी का उम्र होता है तो अपने दाई दादा लोग के साथ जाते हैं। जैसे आप साहू, जैसे मैं तेली हूँ तो हम लोग का क्या होता है जी, कर्मा भवन होता है कहाँ पे, रायपुर में। वहाँ सब कोई अपने अपने लड़का छुआ लोग को धर के आएंगे और जिनका शादी की उम्र रहेगा सब एक दूसरे से परिचय कराते हैं। और अगर लगता है कि भाई हाँ इंजीनियर है, बेरोजगार नहीं है और हम अपनी लड़की को दे सकते हैं और ये जितना झूठ बोल रहा है अगर उतना खुश रख लेगा तो हम लोग अपनी बेटी को उसको दे देंगे। ऐसी होता है कि नहीं होता? तो ये बिल्कुल वैसा चीज है, लेकिन ये क्या बोल रहा है, युवा गृह, मतलब यहाँ होते हैं टीनेजर्स लोग, जो युवा होते हैं वही लोग होते हैं और उनका गृह। तो इनको यहाँ समाज के सकारात्मक एवं नकारात्मक दोनों आयाम को बताया जाता है भाई। सकारात्मक की आपको समाज में क्या क्या चीजें करना है और क्या क्या चीज नहीं करना है। जैसे आपको बताएंगे, इससे पहले तुम काजोल को, ऐश्वर्या राय को, कैटरीना कैफ को, जैकलिन फर्नांडिस को, सबको घुमाए होगे, चलेगा। लेकिन अब आपकी शादी होने वाली है और आपका विवाह होता है किसके, अमृता राव के साथ, तो ये अमृता राव तुम्हारे लिए क्या होगी, काजोल होगी, कैटरीना कैफ होगी, जैकलिन फर्नांडिस। अगर यहाँ क्या बताया जा रहा है, सकारात्मक, अब आपको एक जैसा करना है, मतलब समाज में क्या चीज एक्सेप्टेबल है और समाज में क्या चीज एक्सेप्ट नहीं किया जाता, मतलब डू और डोंट्स, क्या करना है और क्या नहीं करना, दोनों चीज का अगर शिक्षा दिया जाता है तो ऐसा एक स्थल होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, युवा गृह। आपको अभी मेंस भी देना है, थोड़ा सा तैयार रहिए। आपको याद रखना है क्या, घोटुल। ये जो घोटुल होता है ये मुड़िया एक जनजाति होता है भाई, तो मुड़िया जनजाति का युवा गृह है। ये दोनों प्रश्न आपको बार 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 पूछता है। ये घोटुल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मुड़िया जनजाति का क्या है, ये युवा गृह है। आपको याद रखना है धुमकुरिया, तो बोल रहा है क्या, उराव, तो उराव कहाँ से, ऊ से चालू हो रहा है क्या, और धुमकुरिया ये भी कहाँ से चालू हो रहा है, ऊ। तो आपको याद रखना है धुमकुरिया है भाई किसके लिए, उराव जनजाति का युवा गृह। मतलब उराव जनजाति में जितने क्या होते हैं, युवा होते हैं, जिनका <coughs> उम्र मान के आप चलो कितना, तेरह साल से अट्ठारह लगभग आप लेके चलो, तो तेरह साल से जो अट्ठारह साल के बच्चे होते हैं जिनका शादी का उम्र माना जाता है, तो वो आयु के जो बच्चे होते हैं वो इसी युवा गृह में जाते हैं और देखते हैं भाई, उनको सिखाया जाता है। एक जन डोकरा रहेगी, एक जन डोकरी रहेगी, और अपने जीवन भर का शिक्षा उन लोग को बताते हैं कि बेटा बेटी हो का करना है और का नहीं करना है, समाज में का चीज चलते का चीज नहीं चल पाए। क्लियर जी। जैसे हम लोग बोल देते हैं ना, ते मोर राजकुमारी है, एकदम चढ़ा चढ़ा के रख दिए, तो डोकरी बताएगी, ये डोकरा भी पहली मेरे को बोलता था तू मेरी राजकुमारी है, और ऐसे जीवन में नहीं होता करके। जब आपको परिवार का लोड पड़ेगा तो जो राजकुमारी सुबह आठ बजे उठती है, घर में उसके लिए चाय आता है, वही सुबह छह बजे उठेगी और सबके लिए चाय बनाएगी। ये सब चीजों को बताया जाता है कहाँ, इसी युवा गृह में। आपको याद रखना है क्या, गीती होना। मान लो आपका ना दिमाग कोई बहुत ज्यादा खा दिया, इसी को हम लोग छत्तीसगढ़ में बोलते हैं बिल्होरना। बिल्होरना क्या होता है, बिल्होरना जिनको नहीं आता है घर में पूछना भैया, बिल्होरना। जब कोई आपका दिमाग बहुत ज्यादा खा देगा उसी को बोलते हैं बिल्होरना। तो आपको याद रखना बिरहोर।
बिरहोर अभी पढ़े थे क्या? बिरहोर आपके लिए एक जनजाति होता है, उसी का युवा गृह है। क्या आपके लिए गीतियोना, आपके लिए घोटुल पूछ चुका है, मुड़िया जनजाति का युवा गृह, धुमकुरिया तो उसमें है ही है, उरांव जनजाति का युवा गृह, गीती ओना। तो आप याद रख लेना गाना कब गाओगे तो गीती से याद रखना गाना, तो आपको याद रखना क्या बिरहोर। तो इसका आंसर तो मैं आपको पहले बता देता हूँ बी, आपको याद रखना लाल बंगला, लाल बंगला भी आपको बार बार पूछा गया है। ये आपके लिए क्या होती है, एक जनजाति भुंजिया, एक जनजाति होती है भुंजिया, भुंजिया जनजाति का रसोई घर है। ये प्रश्न भी आपको पूछा हुआ है, तो आपको याद रखना है भाई क्या कि भुंजिया जनजाति का रसोई घर किसे बोलते हैं, सॉरी भुंजिया जनजाति का जो रसोई घर है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हमारे लिए क्या, लाल बंगला। क्लियर जी, ये सब प्रश्न पूछे हुए आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है क्या, अबुझमाड़िया जनजाति के द्वारा किया जाने वाला स्थानांतरित कृषि निम्न में से कौन सा है। तो पहले तो आपको समझना पड़ेगा कि स्थानांतरित कृषि होता क्या है। समझिए, आप अगर मौर्य काल पढ़े होगे, जब आप गुप्त काल पढ़े होगे, तो उस टाइम में जो कृषि योग्य भूमि होता है उसी बोला जाता था सीता भूमि। तो इन लोग क्या होते हैं, जो जनजातियां होती हैं वो भूमि को अपना माता समझती। तो अगर ये भूमि को अपना माता समझेंगे तो क्या करते हैं इन लोग, उसके ऊपर हल नहीं चलाते कि माता को क्या होगा, दर्द होगा, पीड़ा होगा। तो इसलिए क्या करते हैं, देखते हैं अगर ऊपर में जंगल है तो जंगल के कुछ हिस्सों को काट देंगे और वहीं पे रेंडम, जैसे हम लोग क्या करते हैं बीजक छींटते हैं ना जी कि धान उगेगा करके, वैसे इन लोग क्या करेंगे रेंडम छींच देंगे ताकि वो क्या होगा, फसल उगेगा करके। लेकिन आप ये सोचो अगर कोई कृषि भूमि है तो क्या एक ही बार में <coughs> खेती करना चालू करोगे और अच्छा फसल होना चालू हो जाता है क्या? नहीं। एक होता है परिया, क्या होता है परिया, आप मेरे को बताना भाई, ये परी वाला नहीं है भाई कि हाँ ते मोर एंजल है ते मोर प्रिंसेस, नहीं, परिया होता है, गांव में होता है परिया। जिस जिस भूमि में हम लोग कृषि नहीं करते उसको बोलते हैं परिया। जब इसी परिया को आप क्या करोगे, कृषि भूमि में कन्वर्ट करोगे, परिवर्तित करोगे, तो आपको तीन से चार साल पांच साल लग जाएगा। जितना नॉर्मल कृषि योग्य भूमि में पैदावार होता है उतना होते होते। क्लियर जी। तो आप सोचो जंगल को अभी काटे हो तुरंत बोगे तो होगा क्या? नहीं। और दूसरा इसका एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या चीज होता है कि धीरे धीरे जंगल खत्म होते जा रहा है। तो ये पहले प्रचलित में था, प्रचलन में था, अभी केंद्र सरकार के द्वारा इसके ऊपर बैन कर दिया गया। लेकिन हमारे पेपर का क्या है, एक क्वेश्चन है भाई, तो उसके हिसाब से हमको याद रखना है। अभी ये वर्तमान में प्रचलन में नहीं है, ये बता देता हूं आपको, ठीक है। तो ये अस्थायी कृषि बोलते हैं। अब आप ऐसे कर रहे हो, जंगल को काटते जा रहे हो और कोई जगह दूसरे साल वहां पे खेती नहीं कर रहे हो, क्लियर जी। तो इससे क्या होगा, आपके पास पैसा भी नहीं रहे, आर्थिक स्थिति कमजोर रहेगा, और जिसके पास आर्थिक स्थिति कमजोर होता है ना, वो शैक्षणिक रूप से भी कमजोर हो गया और स्वास्थ्य की दृष्टि से भी क्या होगा, कमजोर होगा। तो इन सब चीजों को देखा जाता है किसमें, स्थानांतरित कृषि। तो आपको याद रखना, निम्न में से अबूझमाड़िया जनजाति का स्थानांतरित कृषि कौन है। ये पेपर में आपको दस बार से ज्यादा पूछ चुका है, आपको सीधा याद रखना पेद्दा। तो ये आपको पेद्दा ऐसा लिखा है भाई, ठीक है, पेद्दा आपको याद रखना। जो अबूझमाड़िया जनजाति का स्थानांतरित कृषि है उसे क्या बोला जाता है, पेद्दा। क्लियर जी। आपको याद रखना है क्या, व्यवहार। ये व्यवहार को आप मान लो लिख दिए बीमार, <clears throat> बीमार पड़ गए, डॉक्टर ठीक नहीं कर पा, किसके पास जाते हो आप, बैगा के पास। तो आपको याद रखना है बैगा, बैगा से याद रखना है व्यवहार। तो जो बैगा जनजाति स्थानांतरित कृषि करता है उसी का हम लोग क्या बोलते हैं, व्यवहार। तो आपको याद रखना है भाई, बैगा जनजाति स्थानांतरित कृषि, आपको याद रखना है क्या, व्यवहार। नहीं तो आप बीबी करके भी याद रख सकते हैं, आपको जैसा कंसेप्ट में याद हो चल जाएगा। आपको याद रखना दाहिया, पहली लोग दही बेचने आते थे, या आज से आप 10 साल पहली का अगर आप फोटो देखोगे, घर में बड़ा बड़ा पोस्टर लगा होता था। आजकल तो उट्टी पुट्टी वाला घर आ गया, रईसों का घर। आप देखोगे अभी आपको दीवारों में फोटो नहीं दिखेगा, लेकिन इससे 10 साल पहले का ट्रेंड था कि आप लोगों के घर जाओगे तो बड़े बड़े दीवार में आपको फोटो दिखता। तो आप देखते जब पानी भरने के लिए जाते थे, अभी तो नल घर योजना आ गया, तो कहाँ एक इधर रखे और दूसरा इधर। तो मैं वही से याद रखा हूं कि जो दही बेचने आते हैं वो दही को, एक दही को इधर रखते थे घर। तो आपको याद रखना है क्या, कमार। तो जो कमार जनजाति का आपके लिए स्थानांतरित कृषि होता है उसी को बोलते हैं दाहिया। क्लियर जी। उसके बाद याद रखना है आपको धारिया। मान लो कोई, समझ लो कोई धार वाला चीज नीचे में पड़ा है और आप रेंगते रेंगते गए, क्या कटेगा आपका, गोड़। तो आपको याद रखना है क्या, गोड़ एक जनजाति, उनका स्थानांतरित कृषि क्या कहलाता है, धारिया, या इसी का एक और क्या रूप है, बेवार। तो आपको ये चारों के चारों प्रश्न पूछे हुए हैं, आपको ये चारों प्रश्न पूछ सकता है। क्लियर। आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको क्या, शिकार आधारित जनजाति नाट्य है। यहां से आपको प्रश्न बनता है अगर आप पेपर बनाते हो तो। देखिए आपको लिखा है क्या, शिकार।
तो हम लोग वो पढ़े थे क्या, इससे पहले एक और वीडियो बनाए थे, उस वीडियो में हम लोग पढ़े थे क्या, गौर या बाइसन हा नृत्य। तो उसमें क्या होता था, शिकार होता था कि नहीं होता था। तो आपको याद रखना, मारो और पाटो बोल रहे हैं, तो भैया मारने और पाटने के लिए आपको उसका शिकार करना पड़ेगा ना। तो आपको याद रख लेना क्या, माओ से मारना और पा से याद रख लेना पाटना। तो आपको मारना और पाटना, ये प्रश्न आपको बार बार पूछा है, तो आपको याद रख लेना माओ पाट आपके लिए क्या है, शिकार आधारित जनजाति नृत्य है। तो आपको आंसर चल लीजिए भाई, क्लियर जी। और कौन से जनजाति का है ये प्रश्न अभी आपको बार बार पूछा है, तो आपको याद रखना ये है क्या, मुड़िया जनजाति का। ये प्रश्न आपको बार बार पूछता है कि जो माओ पाटा आपके लिए जनजाति नाट्य होता है वह कौन से जनजाति का है, तो आपको याद रखना भाई मुड़िया जनजाति का जो जनजाति नाट्य है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, माओ पाटा। दोनों रूप में पूछता है, शिकार आधारित जनजाति नृत्य और कौन से जनजाति का है, दोनों प्रश्न पूछता है भाई। आपको याद रखना है भतरा नाट, ये भतरा नाट कौन से जनजाति का <coughs> जनजाति नाट्य है, ये है भाई भतरा जनजाति का। क्लियर जी। इसमें ये पूछता है ये क्या प्रधान होता है, जैसे ये आपके लिए शिकार प्रधान था, शिकार प्रधान, तो आपको अगला पूछेगा ये क्या होता है, तो जो भतरा नाट होता है ये युद्ध प्रधान होता है। तो आपको ये प्रश्न पूछ सकता है कि ये क्या होता है, ये युद्ध प्रधान होता है। आपको याद रखना। एक बार पूछा है कि यह कौन से भाषा में किया जाता है, भाई भतरा नाट है तो भतरी भाषा में होता है ये। क्लियर जी। आपको एक प्रश्न और पूछेगा कि जितने जनजाति नाट्य हैं आपको एक दो तीन चार, अगर ये चार आपके लिए जनजाति नाट्य दिखते हैं तो सर्वाधिक प्रचलित <coughs> जनजाति नाट्य कौन, तो आपको ये याद रखना, खांस रहा हूं भाई, ठीक है, सर्वाधिक प्रचलित जनजाति नाट्य, तो आपको याद रखना भाई सर्वाधिक प्रचलित जनजाति आपके लिए अगर नाट्य है तो वो है आपके लिए कौन सा, भतरा नाट्य। क्लियर। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना खम्ब स्वांग, ठीक है जी। तो मैं क्या बोला हूं, कोमल सर जहां के आएगा वहां, तो आपको याद रख लेना ये के, और यहां से कैसे याद रखना क्या, कोरकू जनजाति। आपको ये सब जनजाति पूछता है ना, ये जब आप पढ़ोगे, ये खम्भ स्वांग बोलो चाहे आपको खम्भ स्वांग बोले, दोनों एक ही चीज है। खब खम्भ स्वांग या खम्भ स्वांग, इसको करता है कोरकू जनजाति। क्लियर जी। एक प्रश्न यहाँ से और आएगा कि कोरकू जनजाति किनको अपना संरक्षक मानते हैं, तो आपको याद रखना है भाई मेघनाथ को अपना संरक्षक मानते हैं। तो ये प्रश्न अभी आपको पूछता है, तो आपको चीजों को एक ही जगह ऐसे तैयार करना रहता है। क्लियर जी। आगे याद रखना दही कांदो, दही कांदो कौन सा जनजाति करता है, <coughs> खास लू क्या, आपको पूछेगा क्या दही कांदो, तो ये जो दही कांदो होता है वो कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है? लगभग सभी जनजातियों द्वारा। ठीक है जी। और कब करते हैं ये आपको पूछता है, तो लगभग होली के अवसर पर। तो आपको प्रश्न ऐसे पूछेगा भाई, सब के सब पूछे हुए प्रश्न है जितना मैं आपको लिखा हूं। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या? तो आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ में जनजाति नाट्य। अगला अगला प्रश्न देखना है हमको क्या, कि बस्तर क्षेत्र में किस धातु शिल्प के लिए विश्वविख्यात है? बस्तर क्षेत्र, बात बोल रहा हूँ बस्तर का। बस्तर क्षेत्र मतलब पूरा सातों बस्तर संभाग के सातों जिला, कांकेर से लेकर <coughs> पूरा सुकमा तक। ठीक है, पूछ रहा है पूछ रहा है धारा धा सॉरी झारा धातु शिल्प, तो आपको यहां से रस याद रखना, झारा रस याद रख लेना, ये है रायगढ़ का धातु शिल्प। दूसरा आपको याद रखना है मलार, उसके बाद याद रखना है घड़वा। ठीक है, तो मैं इसको याद रखना हूं भाई ऐसे घड़ा, जैसे घड़ा होता है ना, तो मेरे दिमाग में मैं ये सोच लिया हूं कि जो आपका बस्तर होता है वहां पे फ्रिज नहीं मिलता, वहां लोग पानी के लिए क्या यूज करते हैं, घड़ा। तो आपको याद रखना घड़वा शिल्प, या इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, डोगरा शिल्प। दोनों एक ही चीज है और दोनों कहाँ से जुड़ा हुआ है, बस्तर से। तो आपको आंसर में याद रखना बस्तर क्षेत्र में कौन धा, कौन सा धातु शिल्प के लिए फेमस है, तो आपको याद रखना घड़वा धातु शिल्प, या इसी को बोलते हैं क्या, ढोकरा धातु शिल्प। आपको याद रखना रजवार शिल्प कला, तो ये भाई आपके लिए धातु शिल्प कला नहीं है, तो आपको याद रखना है तीनों तीनों। अब बच गया आपके लिए कौन सा, मलार। तो मलार को याद रख लेना भाई, इसको रटना पड़ेगा आपको कहां से, सरगुजा। क्लियर जी, मतलब आपके तीन टाइप के धातु शिल्प बहुत फेमस है, एक सरगुजा सबसे ऊपर, एक नीचे दक्षिण छत्तीसगढ़ बस्तर, और बीच में याद रखना आपको एक जगह कौन सा, रायगढ़। तो आपको झारा देखना, झारा से रायगढ़ याद रखना, मलार से आपको सरगुजा रटना है, और घड़ा, घड़ा वाला कंसेप्ट तो बताया था मैं आपको भाई, जब दो याद है तो तीसरा आपको याद आ ही जाएगा। इसी को बोलेगा डोकरा शिल्प, या इसी को बोलेगा बेल मेटल शिल्प। तो आपको बेल मेटल शिल्प या धातु कला भी पूछेगा तो उसका भी आंसर क्या आता है, ढोकरा शिल्प, या तो उसको आपको पूछा जाता है किसके लिए, घड़वा शिल्प के लिए। क्लियर जी, तो आपको प्रश्नों को ऐसे तैयार करना है। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगला हमको याद रखना है क्या, निम्न जनजाति में से सबसे बड़ा समूह कौन है, निम्नलिखित में पूछ रहा है, आपको चार ऑप्शन दिया, सबसे पहला आपको याद रखना है कि चारों से चार प्रश्न और बनते, लेकिन हमको पूछ रहा है जनजातियों में सबसे बड़ा समूह, तो आपको याद रख लेना भाई गोंड।
मैं आपको बताया था कि अगर छत्तीसगढ़ में दो करोड़ पचपन लाख लोग थे 2011 जनगणना के अनुसार, उसके तीस दशमलव छह दो प्रतिशत में क्या है, जनजातियां हैं, और उसका भी लगभग फिफ्टी परसेंट जो है आपके लिए क्या अकेला गोंड जनजाति है। समझो दो करोड़ पचपन लाख, क्लियर जी। तो अगर ये दो करोड़ है और पचपन लाख है, ठीक है, दो कर दो दशमलव पाँच पाँच करोड़, इसका अगर आप तीस दशमलव छः दो प्रतिशत निकालोगे कितना, लगभग सेवेंटी एट लाख। अब इसका भी फिफ्टी परसेंट निकालोगे तो लगभग कितना बोल दोगे भाई, थर्टी नाइन जो लाख जनसंख्या है अकेले गोंड जनजाति का है छत्तीसगढ़ का। तो आपको याद रखना गोंड जनजाति। यहां से आपको प्रश्न पूछता है कि अगर छत्तीसगढ़ में जो गोंड जनजाति है इनका परंपरागत कार्य क्या होता है, इनका परंपरागत परंपरागत कार्य ये होता है भाई, ये क्या होता है बेसिकली जो राजगोंड होते हैं, मतलब जो राजपूत और गोंड दोनों में शादी होता है उनको बोला जाता है राजगोंड। तो ये जो राजगोंड होते हैं ना, ये मुख्य रूप से जमींदार होते हैं, सबसे ज्यादा जमीन इन्हीं के पास होता है, सबसे ज्यादा आबादी मतलब सबसे ज्यादा जमीन इनका, तो ये मुख्य रूप से जमींदार होते हैं। ये प्रश्न भी आपको बार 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 पूछा जाता है। क्लियर जी, आपको याद रखना है। फिर चलते हैं ऑप्शन नंबर एक के लिए, अबूझ माड़िया। अबूझ का मतलब होता है भाई अज्ञात। एक बार ये प्रश्न पूछा है कि अबूझ मतलब क्या होता है, अबूझ मतलब होता है अज्ञात, जिसके बारे में आपको नॉलेज ना हो, पता ना हो, उसे बोला जाता है क्या, अज्ञात। तो ये जो अबूझमाड़िया जनजाति है ये सबसे पिछड़ी जनजाति, उसमें सबसे पिछड़ी जनजाति है। तो आपको ये प्रश्न पूछा जाता है कि सबसे पिछड़ी जनजाति कौन सा है, तो आपको याद रखना है भाई अबूझमाड़िया। क्लियर जी, अबूझमाड़ क्षेत्र में <coughs> निवास करते हैं, लगभग नारायणपुर में आपको दिखेंगे। दूसरा याद रखना आपको हलवा, तो ये जो हलवा से याद रखना आपको हलवा। अब हलवा कौन खाएगा भाई, जो खेती करेगा, जो आपके लिए धान उगाएगा। तो आपको याद रखना हलवा से कि पोहा या इसी को बोलते हैं चिवड़ा का उत्पादन छत्तीसगढ़ में किस जनजाति के द्वारा किया जाता है, हलवा। यह आपको पूछेगा कृषि में सर्वाधिक उन्नत या सबसे अच्छा कृषि कौन करते हैं, तो सर्वाधिक उन्नत एक जनजाति को याद रखना कृषि के लिए वो है आपके लिए कौन सा, हलवा। आपको याद रखना गोंड, गोंड क्या होते हैं, मुख्य रूप से जमींदार होते हैं और छत्तीसगढ़ में सबसे बड़ा जनजाति समूह होता है। दो प्रकार से आपको यहाँ से प्रश्न बनते हैं, याद रखना आपको मुड़िया। मुड़िया क्या होते हैं, सांस्कृतिक रूप से जितना आपके लिए संस्कृति होता है अगर उसको सबसे ज्यादा सहेज के रखें, उनके साथ जीते हैं, वो जनजाति आपके लिए कौन सी, मुड़िया। तो सांस्कृतिक दृष्टिकोण से, दृष्टि से सर्वाधिक समृद्ध क्लियर भाई? जितना आपको प्रश्न लगभग पूछा जाता है, मैंने कोशिश किया कि मैं एक इस एक वीडियो में सबको कंपाइल कर पाऊं, सबको समन्वय कर पाऊं। क्लियर जी? तो लास्ट में जाते जाते एक ही चीज कहूंगा कि आप चीजों को धीरे धीरे पढ़ते रहिए और निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।